Hello friend, welcome to friends at the rate preparation. इस चैनल पर मैं लेके आता हूं आपके लिए एजुकेशनल वीडियो। इस वीडियो में मैं आपको पढ़ाने वाला हूं क्लास थर्ड की मैथ्स की बुक Maths Mela, जो कि आपकी NCERT book, new NCERT book है। इससे मैं आपको करवा रहा हूं ये सेकंड चैप्टर Toy Joy. इससे पहले मैंने आपको फर्स्ट चैप्टर कंप्लीट कराया था। फर्स्ट चैप्टर को मैंने टू पार्ट्स में कंप्लीट करवाया हुआ है। इसका फर्स्ट पार्ट और सेकंड पार्ट दोनों ही आपने ज़रूर देख लिया होगा। अगर आपने इसका सेकंड पार्ट या फर्स्ट पार्ट मिस कर दिया है तो इसका लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन में मैंने आपको दे रखा है, उस पर क्लिक करके आप फर्स्ट चैप्टर कंप्लीट कर सकते हैं। अब देखिए हम लोग स्टार्ट कर रहे हैं सेकंड चैप्टर Toy Joy. तो इसमें बहुत सारी पेपर बेस्ड एक्टिविटी होने वाली है। वन बाय वन हम सभी चीज़ों को देखेंगे और क्वेश्चन को सॉल्व भी करेंगे। जैसे आप ये एक पिक्चर देखिए, जैसे ही ये आपका चैप्टर स्टार्ट होता है, इसके अंदर कुछ बच्चे हैं जो कि पेपर को फोल्ड करके डिफरेंट डिफरेंट डायग्राम बना लेते हैं। जैसे ये पहली बच्ची है, इसने क्या किया, पेपर को फोल्ड करके बोतल का शेप दे दिया है। जैसे बोतल का शेप दे दिया तो एक तरह से ये सिलेंडर क्रिएट हो गया। ठीक है, कुछ इस टाइप से ये शेप आ जा रहा है। जैसे आप इसके हाथ में देख सकते हो कि इसने एक पप्पी का फेस भी इसके अंदर ड्रॉ करके रखा हुआ है और ये बॉटल का शेप में इसे कन्वर्ट कर रखा है, इसे फोल्ड करके। आप लोग भी एक ए फोर साइज पेपर ऐसे ले सकते हो और इसे जब फोल्ड करोगे तो रोटेट करोगे तो ये एक सिलेंडर का शेप आ जाएगा। उसके बाद एक और बच्चा है, जैसे इसने भी एक पेपर लिया हुआ है और उसे फोल्ड करके इसने कीबोर्ड बना दिया है, जिसके अंदर आप कैट की ड्राइंग देख सकते हो। उसके बाद एक और बच्चा है, इसने क्या किया, पेपर को फोल्ड करके और यहाँ पे एक क्यूब का शेप दे दिया है और यहाँ पे इसने एक एनिमल का भी फेस ड्रॉ कर रखा है, जैसे आप आइडेंटिफाई कर सकते हो ये पिग का आपको यहाँ फेस देखने को मिल रहा है। इसके अलावा एक बच्ची और है, उसने क्या किया, पेपर को कॉनिकल तरीके से फोल्ड करके, जैसे आपका बर्थडे केक जैसे आप बर्थडे वगैरह सेलिब्रेट करते हो तो कैप होता है ना आपके सर के ऊपर, उसी टाइप से इसने इसको फोल्ड किया और फोल्ड करने के बाद आप देख सकते हो कि बर्ड का फेस इसने ड्रॉ करके रखा हुआ है। तो ये सारे जो शेप हैं, ये अगर ये आपको अच्छे से क्लियर होंगे तो बाकी चीज़ें आप अच्छे से कर पाएंगे, क्वेश्चन को सॉल्व कर पाएंगे। तो सबसे पहले हम लोग जितने भी सॉलिड शेप होते हैं पहले उनको समझते हैं कि किस टाइप के शेप होते हैं। तो सबसे पहले मैं बात करता हूँ क्यूबॉइड की। ठीक है, जो क्यूबॉइड जो होता है उसे पहले उसे देख लेते हैं किस टाइप का होता है। जैसे ये आपके पास जैसे गिफ्ट, कोई भी गिफ्ट वगैरह आपको देता होगा तो जो गिफ्ट आपके पास आता है किसी ना किसी बॉक्स के अंदर पैक करके आते हैं। जैसे आप शूज़ वगैरह परचेज करते हो तो वो भी क्या होता है किसी किसी बॉक्स के अंदर पैक और किया होकर आता हुआ है। तो वो जो बॉक्स होता है उसका जो डायग्राम आप कह सकते हो क्यूबॉइड जैसा होता है। और क्यूबॉइड के अंदर जैसे ये डायग्राम आप देख रहे हैं, ये क्यूबॉइड का डायग्राम आपको देखने को मिल रहा है, जिसके अंदर आप ये देख सकते हैं कि ये इसका फेस है। ठीक है, ये वाला पोर्शन ये जो इधर बन के आ रहा है ये इसका फेस है। अच्छा, जो साइड वाला जो ये दिख, दिख रहा है आपको ये इसका एज है, और ये जो कॉर्नर वाला जो पॉइंट होता है इसे वर्टेक्स बोलते हैं। इस तरह से अगर टोटल अगर फेसेस काउंट करोगे तो आपको सिक्स फेस देखने को मिलेगा। और वर्टेक्स की बात करें तो वर्टेक्स आपको यहाँ पे एट वर्टेक्स देखने को मिलेंगे, जैसे ये first, second, third, fourth, fifth, sixth, सेवन्थ, एट्थ, इस तरह से काउंट करोगे तो आपको एट वर्टेक्स देखने को मिलेंगे। और इसके अलावा जो एजेस हैं, जैसे इसका किनारा है साइड का, इस तरह से ये इसके एजेस हैं, तो आपको यहाँ पे ट्वेल्व एजेस देखने को मिलेंगे, ठीक है। तो यहाँ पे ये मैंने आपको बताया क्यूबॉइड के बारे में। इसी तरह से क्यूब जो होता है, क्यूब के अंदर भी सेम इसी तरह से होता है जैसे क्यूबॉइड के अंदर आपने अभी देखा। क्यूबॉइड और, और क्यूब में सिर्फ डिफरेंस ये होता है कि जो इसमें लेंथ है, इसकी, इसकी लेंथ ज्यादा होती है और ये यहाँ पे जो शेप बन के आ रहा है इसकी लेंथ ज्यादा होती है, और ये इसकी ब्रेथ कह सकते हो, ठीक है। ये नीचे वाला ये, ये तीन चीजें इसके अंदर होती है, लेंथ, ब्रेथ और हाइट होती है। और इसमें क्या होता है कि जो लेंथ है, ब्रेथ है और हाइट है, सब इक्वल होता है, इसलिए से ये थोड़ा सा डिफरेंट होता है क्यूबॉइड से। क्यूबॉइड और ये दोनों सेम है, बट इसमें तीनों की जो लेंथ सेम होने की वजह से आप कह सकते हो कि ये सब के सब इक्वल होते हैं। अब देखो यहाँ पे भी क्या है कि आपको ट्वेल्व, ट्वेल्व एजेस देखने को मिल जाएंगे, एट वर्टेक्स देखने को मिल जाएगा और सिक्स फेसेस देखने को मिल जाएगा, ठीक है। बाकी चीजें इसके अंदर सेम वैसे ही है जैसे यहाँ क्यूबॉइड में कि number of faces, number of vertex, number of edges same है, ठीक है। बस दोनों डायग्राम में डिफरेंस ये है कि इसमें लेंथ, ब्रेथ और हाइट डिफरेंट डिफरेंट होते हैं क्यूबॉइड के अंदर, और क्यूब के अंदर इक्वल होते हैं। अच्छा, उसके बाद बात करते हैं सिलेंडर की, ठीक है। तो सिलेंडर जो डायग्राम है ये आप यहाँ पे देख सकते हो, इसके अंदर नीचे आपको ये सर्कल देखने को मिलेगा, इस टाइप से सर्कल। तो जब सर्कल है तो यहाँ पे रेडियस भी देखने को मिलेगा और ये इसकी हाइट हो जाती है, ठीक है। अच्छा, इसके बाद जैसे आप फुटबॉल खेलते हो या क्रिकेट खेलते हो, जो बॉल आप यूज करते हो, ठीक है, वो क्या होता है, आपका स्पेयर होता है, ठीक है। तो जिसका डायग्राम आप यहाँ देख सकते हो, और इसके बिल्कुल कट करोगे तो बिल्कुल सेंटर में इसमें क्या होता है, बिल्कुल एग्जैक्ट बीच में यहाँ पे एक सेंटर होता है और ये रेडियस आपको यहाँ देखने को मिलता है। अच्छा, अब बात कर लेते हैं कोन की। कोन जो होता है एक डायग्राम है, ये सभी के सभी सॉलिड डायग्राम है, यानी कि थ्री डी शेप आप इनको बोल सकते हो। ये सारे जितने भी मैं आपको दिखा रहा हूँ, इसमें ये जो कोन है आपका, जैसे बर्थडे वगैरह सेलिब्रेट करते हो तो जो आप सर पे अपने लगाते हो तो यहाँ पे क्या होता है, सर्कुलर शेप में आपको देखने को मिलता है, यानी इसका जो बेस आपको यहाँ सर्कल देखने को मिलता है और ये पे यहाँ पे टॉप में एक पॉइंट कह सकते हो, सर्कल है तो यहाँ पे रेडियस भी होगा, तो इसमें एक रेडियस होता है और जो स्ट्रेट हाइट जा रही है ये आपकी हाइट हो जाएगी, और ये जो स्लांट टाइप से जो हाइट जा रही है इसे स्लांट हाइट हम लोग बोल देते हैं। ये सारी चीजें इसके अंदर होता है, ठीक है। अभी आपको ये समझना है कि आपके पास जो सॉलिड शेप है उसके अंदर क्यूबॉइड होता है, क्यूब होता है, सिलेंडर होता है, स्पेयर होता है और कोन होता है, ठीक है। इन सबको ध्यान में रखते हुए हम लोग डायग्राम बेस्ड क्वेश्चन करने वाले हैं, ठीक है। चलिए अब आगे बढ़ते हैं। अब हम अपने बुक के अंदर देख लेते हैं कि भी क्या-क्या चीजें हैं इसके अंदर। तो जैसे अब नेक्स्ट टॉपिक आपको देखने को मिलेगा यहाँ पे कि लेट अस डू, ठीक है। तो ये टॉपिक आप अपने कॉपी में मेंशन करेंगे और उसके अंदर यहाँ एक क्वेश्चन देखने को मिलेगा। जैसे एक बच्ची है उसके बारे में आपको बोला जा रहा है what did you draw on their faces, ठीक है। आपने क्या क्या ड्रॉ किया, किस चीज को यूज करके, ये आपसे बोला जा रहा है। तो जैसे आपने यहाँ पे देखा कि डिफरेंट डिफरेंट शेप को देख रखे देख रहे हो और उसके अंदर ये फेस आपको देखने को मिल रहा है, ठीक है। अलग अलग जो एनिमल्स के आपको यहाँ पे फेस देखने को मिल रहे हैं। तो आप लोग भी ऐसा कर सकते हो, पेपर फोल्ड करके घर पे बना सकते हो और अपने फेवरेट एनिमल का फेस भी उसके ऊपर ड्रॉ कर सकते हो। ये आपके लिए एक एक्टिविटी बेस्ड क्वेश्चन हो गया। अच्छा, इसके बाद एक बच्ची है जिसका नाम जया है और जया ने क्या किया कि भी यहाँ पे एक पेपर को यूज करके या सॉलिड शेप को यूज करके इसने एक रॉकेट ड्रॉ किया हुआ है। जैसे आप देख सकते हो अलग-अलग डायग्राम को यूज करके इसने एक रॉकेट बनाया हुआ है। आपको क्या करना है इसके अंदर, इस क्वेश्चन के अंदर कि जितने भी ये डायग्राम आपको देखने को मिल रहा है इसके बारे में आपको बोला जा रहा है कि हाउ मेनी ईच, आपको सारे के सारे डायग्राम आइडेंटिफाई करना है कि नंबर ऑफ क्यूब कितने हैं, नंबर ऑफ कोन कितने हैं, नंबर ऑफ क्यूबॉइड कितने हैं, नंबर ऑफ सिलेंडर कितने हैं। सबसे पहले हम लोग बात करते हैं क्यूब की, तो हम लोग पहले क्यूब को आइडेंटिफाई करते हैं। तो देखो यहाँ पे ये आपको क्यूब देखने को मिलेगा, ठीक है। तो मुझे ये क्यूब दिख रहा है और ये क्यूब दिख रहा है, टोटल नंबर ऑफ क्यूब मुझे टू दिखाई दे रहे हैं, तो टू यहाँ मेंशन कर दूंगा। अच्छा, उसके बाद हम क्यूबॉइड की बात करते हैं। देखिए ये जो ग्रीन कलर का है, रेड कलर का है, ये ब्लू कलर का है और ये येलो कलर का है, ऐसे फोर डिफरेंट डिफरेंट मुझे क्यूबॉइड देखने को मिल रहे हैं। तो नंबर ऑफ क्यूबॉइड यहाँ पे मैं फोर लिख दूंगा। उसके बाद कोन की बात करते हैं, बिल्कुल टॉप पे देखो ये आपको यहाँ पे कोन देखने को मिलेगा, ठीक है। तो नंबर ऑफ कोन कितने हैं यहाँ पे, ओनली वन है, तो मैं यहाँ पे क्या करूंगा, वन लिख दूंगा कोन को। उसके बाद सिलेंडर की बात करते हैं। देखिए ये जो है आपके पास, ये आपके पास जो बन के आ रहा है ये क्यूब बन के आ रहा है और ये भी क्यूब बन के आ रहा है, लेकिन ये जो ऑरेंज कलर टाइप का जो दिख रहा है आपको, ठीक है, ये वाला जो पोर्शन, ये आपका सिलेंडर है, ठीक है। तो यहाँ पे नंबर ऑफ सिलेंडर आप क्या लिख सकते हो, वन लिख सकते हो। तो जैसे ये एक्टिविटी है कि आपके पास भी ये डायग्राम है इस तरह के, घर में सॉलिड शेप को यूज करके आप इसे बना भी सकते हो। अभी कॉपी में आपको क्या करना है कि क्वेश्चन लिखना है आपको कि हाउ मेनी ऑफ ईच, और उसके अंदर ये डायग्राम आप ड्रॉ कर लेंगे पूरा। उसके बाद number of cube, cone, cuboid और सिलेंडर, जो भी आपने एक एक करके सबको काउंट किया उसे यहाँ पे अपने आंसर में मेंशन कर देंगे। तो इस तरीके से आप इस क्वेश्चन को कंप्लीट कर सकते हैं, ठीक है। चलिए अब मूव करते हैं फिर नेक्स्ट आगे नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। तो इसमें आपको एक टॉय देखने को मिल रहा है कि ये टॉय और इसके अंदर अलग-अलग सॉलिड शेप यूज करके इसे बनाया गया है, जिसमें आपको बोला जा रहा है कि Devika went to shop and bought a toy engine. ये एक टॉय इंजन लेकर के एक बच्ची आई है, जैसे आप लोग घर पे खेलते हो वैसे एक बच्ची है जिसका नाम देविका है, उसने टॉय इंजन वो लेकर के आई है। अच्छा, अब क्वेश्चन आपके लिए ये है कि यहाँ बोला जा रहा है कि here is Devika's toy engine, it has many parts, count and fill. आपको नंबर ऑफ जो डिफरेंट डिफरेंट शेप है उसे काउंट करना है या फिल करना है। जैसे रेड सिलेंडर, रेड सिलेंडर कितने दिख रहे हैं आपको, ओनली वन दिखाई दे रहा है, तो आप वन रेड सिलेंडर इसके अंदर आपको देखने को मिल रहा है। अच्छा, उसके बाद येलो कोन, कोन देखो यहाँ पे येलो कोन आपको कितने दिख रहे हैं, टू दिखाई दे रहे हैं, तो आप ये फिल कर लोगे। देखो क्वेश्चन आपको यहाँ से नोट करना है पूरा, और जो सोल्यूशन है, ठीक है, सोल्यूशन में वन बाय वन सबको काउंट करके आपको लिखना है। तो जैसे कोन की बात करें, ये one and two, two cone हो गए आपके पास, टू येलो कोन हो गए, तो आपने यहाँ टू मेंशन कर दिया। उसके बाद ग्रे कलर का कीबोर्ड। देखो नीचे देखो, ये जो बेस बन रहा है इस टॉय का, ये किस शेप में? कीबोर्ड शेप में। तो नंबर ऑफ कीबोर्ड यहाँ पे कितने देखने को मिल रहे हैं आपको? आपको वन मिल रहे हैं, तो आप वन ग्रे कीबोर्ड लिख सकते हैं। अच्छा, उसके अलावा आपको बोला जा रहा है कि ब्लू कलर का क्यूब काउंट करो कितने हैं। देखो ये जो कंपार्टमेंट टाइप का इसका बन रहा है इस इंजन का एक तरह से, ये किस शेप में? क्यूब शेप में है। तो आपने इसे काउंट किया तो आपको ये वन ब्लू क्यूब देखने को मिल रहे हैं। तो इस तरीके से आप इस क्वेश्चन को नोट कर सकते हैं, इस डायग्राम को ड्रॉ कर सकते हैं और उसके बाद सोल्यूशन में सबको काउंट करने के बाद अपना आंसर लिख सकते हैं। उम्मीद करता हूं आपको अच्छे से क्लियर हो गया होगा। वीडियो को लाइक भी कर दो भाई और इस सोल्यूशन को नोट कर लो। अच्छा, इसके बाद मूव करते हैं हम लोग नेक्स्ट टॉपिक की तरफ। अब जो नेक्स्ट टॉपिक है आपकी एनसीईआरटी बुक के अंदर, ये आप लिखोगे सबसे पहले टॉपिक लेट अस डिस्कस। इसके अंदर आपको देखना है और इसे डिस्कस करना है और उसके बाद इसे सॉल्व भी कर लेना है। जैसे क्वेश्चन है आपके लिए कि what shape are use in these toy. आपको डिफरेंट डिफरेंट टॉयज गिवन है, टॉय गिवन है, ठीक है। अब ये जो टॉय खिलौने जो है आपके पास है, इसमें आपको जो भी शेप दिखाई दे रहे हैं एक एक करके शेप का नाम लिखना है। जैसे देखो इसकी अगर मैं बात करूं तो ये मुझे सिलेंडर दिख रहा है, तो मैं यहाँ पे क्या करूंगा, सिलेंडर अपने आंसर में लिख दूंगा। तो पहले क्वेश्चन नोट करोगे, क्वेश्चन नोट करने के बाद सोल्यूशन में आपने क्या करना है, डायग्राम ड्रॉ करना है और ड्रॉ करने के नीचे आपने क्या करना है कि जो भी शेप आपको दिखाई दे रहे हैं उसका नाम लिख देना है। सिलेंडर दिखाई दे रहा है या आपको कोन दिखाई दे रहा है तो आप कोन लिख देंगे। अच्छा, इसके बाद ये जो आपको डायग्राम दिख रहा है ये स्पेयर दिख रहा है आपको, ठीक है, तो आप यहाँ पे अपने आंसर में स्पेयर लिख देंगे। और ये जो इसको हैंडल एक तरह से पकड़ने वाला जो बना हुआ है ये क्या है हमारे पास, ये सिलेंडर है, ठीक है, तो आप यहाँ पे सिलेंडर अपने आंसर में लिख देंगे। अच्छा, इसके बाद अगेन आपके पास ये थर्ड डायग्राम है जिसमें आपको फिर से ये सिलेंडर दिख रहा है, तो आप यहाँ पे सिलेंडर अपने आंसर में लिख देंगे। इसके अलावा यहाँ पे आपको ये स्पेयर दिखाई दे रहा है तो आप यहाँ स्पेयर लिख देंगे। अच्छा, इसके अलावा आपको यहाँ पे कोन भी दिखाई दे रहे हैं ना, ये कोन बन के आ रहे हैं, तो ये भी आप अपने आंसर में लिख सकते हैं। यानी कि थ्री डिफरेंट डिफरेंट डायग्राम आपको दिख रहे हैं, तीनों के नाम आप लिख सकते हैं। इसके बाद देखो यहाँ पे तो आपको बहुत सारे डायग्राम दिख रहे हैं। ये क्या है आपके पास, क्यूबॉइड है, तो आप क्यूबॉइड लिख दोगे यहाँ पे, ठीक है। क्यूबॉइड के बाद ये आपको क्यूब दिखाई दे रहा है तो आप क्यूब लिख दोगे, ठीक है। और बाकी भी जैसे ये भी आपको क्यूबॉइड ही दिखाई दे रहा है, दो दो बार लिखने की जरूरत नहीं है, एक बार आपने क्यूब क्यूबॉइड लिख दिया सफिशिएंट है, ठीक है। तो इस तरह से आप लिख सकते हो अपने आंसर को और इस क्वेश्चन को सॉल्व कर सकते हो। पहले आपने टॉपिक लिखना है, टॉपिक लिखने के बाद क्वेश्चन लिखना है और सोल्यूशन में इनके डायग्राम ड्रॉ करना है और जो भी आपको शेप्स दिखाई दे रहे हैं उन सबके नाम आपको लिख देने हैं इसके अंदर, ठीक है। तो आई होप आपको ये वाला क्वेश्चन भी अच्छे से क्लियर हो गया होगा, ठीक है। चलिए अब मूव करते हैं आगे। नेक्स्ट नेक्स्ट अगेन आपके लिए क्वेश्चन है, एक्टिविटी बेस्ड है। पहले इस एक्टिविटी को अच्छे से समझते हैं, उसके बाद हम लोग क्वेश्चंस करेंगे, ठीक है। तो जैसे यहाँ पे आप देख रहे हो एक बच्ची है जिसका नाम जया है और जया के बारे में आपको बताया जा रहा है कि Jaya made some house Houses using different shape. उसने डिफरेंट डिफरेंट शेप को यूज करके हाउस क्रिएट किया हुआ है, घर बनाया हुआ है। जैसे देखो फर्स्ट डायग्राम देखो, यहाँ आपको सिलेंडर दिखाई दे रहा है और ये आपको कोन दिखाई दे रहा है, यहाँ आपको क्यूब, क्यूब दिखाई दे रहा है और ये आपको कोन दिखाई दे रहा है, ठीक है। तो कोन यूज किया गया है इन दोनों के अंदर, और इस वाले के अंदर जैसे आप देख रहे हो क्यूब यूज किया गया है नीचे और ऊपर कोन है, और यहाँ पे क्या है, सिलेंडर यूज किया गया है और सिलेंडर के ऊपर क्या है, कोन है। अब देखो इसके अंदर, इस वाले, अ, इसके अंदर आपको दिखाई दे रहा है कि आपको क्यूबॉइड यूज किया गया है, नीचे क्यूबॉइड यूज किया गया और ऊपर क्या यूज किया गया है, कोन यूज किया गया है। इसी तरह से इसके अंदर बहुत सारे, अ, डायग्राम यूज किया गया है, आइडेंटिफाई कर सकते हो। ऊपर कोन देखने को मिल रहा है और कोन के नीचे आपको क्या देखने को मिल रहा है, सबसे पहले कोन है ऊपर, देख लिया आपने। उसके बाद नीचे कोन के नीचे आपको यहाँ पे क्यूब दिखाई दे रहे हैं, तो क्यूब लिख लिया आपने। इसके बाद आपको क्यूबॉइड दिखाई दे रहे हैं, आपने क्यूबॉइड लिख लेना है, ठीक है। इसी तरह से नेक्स्ट आपको यहाँ पे सिलेंडर दिखाई दे रहे हैं, सिलेंडर आप लोग लिख लोगे, ठीक है। यानी कि जितने भी डायग्राम आपको इसमें दिखाई दे रहे हैं सबको आपको आइडेंटिफाई कर लेना है और इसके आंसर में आप लिख सकते हैं। आप लोग भी अपने घर पे, अ, इस तरह से डायग्राम को यूज करके डिफरेंट डिफरेंट जो टॉय क्रिएट कर सकते हो, खुद से बना भी सकते हो, जैसे कि आप अपनी बुक में ये देख रहे हो। बहुत ईजी सी एक्टिविटी है, आप घर पे खेल भी सकते हो इसके साथ, अपने फ्रेंड के साथ, अपने भाई बहनों के साथ की भी ये टॉय यूज करके डिफरेंट डिफरेंट, अ, हाउस क्रिएट कर सकते हो, ठीक है ना। बहुत मज़ेदार एक्टिविटी है, घर पे ज़रूर करना। और एक पेपर में आपने क्या करना है, इसे इस तरह से लिखना भी है कि आपने कौन-कौन से डायग्राम यूज़ किए हैं, ठीक है। ईजी सा काम है, बहुत ही मजा आएगा आपको, ज़रूर करना, ठीक है। और चाहो तो छोटी सी वीडियो बना के मुझे WhatsApp कर सकते हो, मुझे Telegram पे भेज सकते हो, या फिर मुझे Instagram पे भी आप शेयर कर सकते हो। आप लोग तो मेरा Instagram आईडी अब तक तो जान चुके होंगे कि at the rate Mr. Krishna Shah, जहाँ आप मैसेज करके अपनी वीडियो या अपनी फ़ोटो शेयर कर सकते हो जब आप ये गेम अपने घर पे खेलेंगे, ठीक है। चलिए मूव करते हैं आगे, ठीक है। अब आगे जो है आपके पास, जिस तरह से अभी आपने एक्टिविटी देखा, इसी तरह से एक बच्चा है, उसने क्या किया कि भाई ये रॉकेट बनाया हुआ है उसने। तो रॉकेट बनाने के लिए उसने सबसे पहले जो बेस है, बेस यहाँ पे क्या लिया हुआ है, क्यूबॉइड लिया हुआ है, ठीक है। जैसे कि आप डायग्राम आइडेंटिफाई कर सकते हो, क्यूबॉइड लिया हुआ है। उसके बाद आप देख सकते हो यहाँ पे क्या है, सिलेंडर लिया हुआ है, सिलेंडर को यूज करके इसे बनाया हुआ है। और बिल्कुल टॉप में आपको यहाँ पे क्या दिख रहा है, कोन दिख रहा है। तो इन थ्री डायग्राम को यूज करके, क्यूबॉइड को यूज करके, सिलेंडर को यूज करके और कोन को यूज करके इसने क्या किया, रॉकेट यहाँ पे बनाया हुआ है। तो आप लोग भी इस तरह से रॉकेट बना सकते हो या कुछ और भी डायग्राम बना सकते हो, और इसमें लिख भी सकते हो इस तरह से अपने आंसर में कि भी आपने क्या-क्या यूज किया है। जैसे यहाँ पे देखिए एग्जाम्पल आपको दिया गया है कि आप अपना आंसर कैसे लिख सकते हो कि cylinder is on the top of the cuboid. जो सिलेंडर है, ये वाला जो सिलेंडर है किसके ऊपर है, ये क्यूबॉइड के ऊपर है। और जो कोन है, ठीक है, cone is on the top of the cylinder. ये जो कोन दिखाई दे रहा है किसके ऊपर है, कोन आपने सिलेंडर के ऊपर रखा हुआ आपको यहाँ दिखाई दे रहा है। तो ये आप अपने आंसर में लिख भी सकते हो।
आपने कौन कौन सा डायग्राम यूज किया हुआ है। बहुत इजी सी एक्टिविटी है, घर पे आप करो, इंजॉय करो, ठीक है, ताकि आपको शेप्स भी क्लियर हो जाए और डिफरेंट डिफरेंट शेप को यूज करके आप क्या क्या बना सकते हो वो भी बता सकते हो, ठीक है। चलो अब हम लोग करते हैं क्वेश्चन आंसर थोड़े से और, ठीक है। तो यहाँ पे नेक्स्ट टॉपिक आपका स्टार्ट हो जाता है कि लेट अस डू। तो आप अपने नोटबुक में ऐसे लिख देंगे टॉपिक लेट अस डू और उसके अंदर ये क्वेश्चन नंबर 1, ठीक है। पहले पढ़ते हैं, समझते हैं क्वेश्चन में क्या है। Can you find these shapes in the classroom, fill in the table with their name. अब देखिए आपके क्लासरूम के अंदर, जैसे आप क्लास में पढ़ाई करते हैं, आपको सिलेंडर अगर दिखाई दे रहा है कहीं पे, कोई ऑब्जेक्ट ऐसा है उसका नाम लिख सकते हो। स्पेयर आपने कहीं देखा है, ठीक है, तो उसका नाम आप नीचे लिख सकते हो। आपने क्यूब देखा हुआ है, क्यूब का नाम लिख सकते हो। क्यूबॉइड देखा होगा या क्यूबॉइड से मिलता जुलता शेप आपने देखा है, उसका नाम लिख सकते हो। और इसके अलावा आपने कोन देखा हुआ है तो कोन का नाम भी आप लिख सकते हो, किस ऑब्जेक्ट में आपको दिखाई दे रहा है। तो पहले तो आप क्वेश्चन को नोट करोगे और नोट करने के बाद सोल्यूशन में इस पूरे टेबल को ड्रॉ करोगे और टेबल के अंदर जैसे ये डायग्राम बने हुए हैं आपने भी इस तरह से ड्रॉ कर लेना है। अब देखिए सिलेंडर शेप में आपको क्या क्या देखने को मिलता है। जैसे आपका वाटर बोतल है, ठीक है, वाटर बोतल है वो आपका किस शेप में दिखाई देता है, आपको सिलेंडर शेप में दिखाई देता है। तो आप वाटर बोतल अपने आंसर में लिख सकते हैं, ठीक है। तो आप यहाँ पे वाटर बोतल लिख सकते हो। अच्छा, जैसे आप बॉल खेलते हो, ठीक है, क्रिकेट खेलते हो या फुटबॉल खेलते हो, तो आप जो बॉल यूज करते हो वो किस शेप में होता है, स्क्वायर शेप में होता है, तो आप बॉल लिख सकते हो। आप लूडो खेलते हो जो उसमें डाइस होती है, डाइस किस शेप में होते हैं, क्यूब शेप में होते हैं, तो आपने डाइस अपने आंसर में लिख सकते हो। इसके अलावा जैसे क्लास में अलमीरा होता है, ठीक है, अलमीरा जो होता है तो वो आपने देखा होगा कि वो किस शेप में होता है, क्यूबॉइड शेप में होता है। आपका लंच बॉक्स जो है, ठीक है, लंच बॉक्स ये क्या है, ये भी क्यूबॉइड शेप में होता है। कुछ बच्चे कहेंगे सर हमारा लंच बॉक्स तो क्यूब शेप में भी है, तो कुछ कुछ बच्चे ऐसा करते हैं कि जो लंच बॉक्स है क्यूबॉइड शेप में लेके आते हैं। अब कुछ बच्चे ऐसे होते हैं जिनका क्यूब शेप में आता है, तो आप क्यूब और क्यूबॉइड दोनों में लंच बॉक्स लिख सकते हैं। अब बर्थडे कैप जो आप यूज करते हो, ठीक है, तो वो क्या होता है, कोन शेप में होता है, तो आप अपने आंसर में यहाँ बर्थडे कैप लिख सकते हो, ठीक है। तो इस तरह से जो भी आपको डिफरेंट डिफरेंट ऑब्जेक्ट देखने को मिलते हैं उन सब का नाम आप यहाँ पे लिख सकते हैं। मैंने तो थोड़े से लिखे हैं, आप इससे ज़्यादा भी अपने आंसर में ऐड ऑन कर सकते हैं। कुछ कमेंट करके मुझे बताओ कि भाई आपके घर में या अपने आसपास में सिलेंडर शेप का क्या-क्या देखा हुआ है। एक सिलेंडर का आंसर बताओ, एक स्पेयर का आंसर बताओ, एक क्यूब का आंसर बताओ मुझे, और एक क्यूबॉइड का, और फाइनली लास्ट में एक कोन का भी मुझे आंसर बताना, आपने कौन सा ऑब्जेक्ट देखा हुआ है, ठीक है। जरूर आप मुझे कमेंट करके बताना और कमेंट में अपना नाम भी ज़रूर लिख देना ताकि मैं भी आपको आइडेंटिफाई कर सकूं। अब देखिए इसके अंदर फर्स्ट पार्ट जो है ए पार्ट, इसमें आपसे पूछा जा रहा है name the shape that you find the most. सबसे ज़्यादा आपको ना कौन सा शेप दिखने को मिलता है उसका नाम लिखना। तो सबसे इजी होता है कीबोर्ड शेप जो होता है इसको ढूंढ पाना, ये आपको हर जगह दिखाई देगा। तो मैं अपने आंसर में कीबोर्ड यहाँ पे अपने आंसर में लिख लेता हूँ कि ये सबसे ज़्यादा देखने को मिल रहा है मुझे। अच्छा, सबसे मुश्किल जो होता है कि वो कौन सा होता है, सबसे लीस्ट कौन सा है, ये आपसे पूछा जा रहा है। जैसे इसका बी पार्ट देखोगे, इसमें बोला जा रहा है name the shape that you find the least, सबसे कम। तो जैसे कोन है, कोन मुझे बहुत कम मिलेगा, मुझे ऐसा लगता है कि कोन शेप का आपको कम देखने को मिलेगा, तो कोन अपने आंसर में लिख सकते हो। और सी में आपसे पूछा जा रहा है name the objects that are made of more than one shape, जिसके अंदर टू डिफरेंट डिफरेंट, टू या थ्री, यानी कि मोर देन वन ऑब्जेक्ट को यूज करके, शेप को यूज करके जो भी कोई ऑब्जेक्ट बनाया गया है उसका नाम आपको लिखना है। कि कुछ ऐसे भी ऑब्जेक्ट आपको देखने को मिलेंगे अपने घर में, स्कूल में या घर के आसपास या प्लेग्राउंड में, जहां आपने देखा होगा कि कई सारी चीज़ें को यूज, जैसे आपने रॉकेट देखा था, ठीक है, थोड़ी देर पहले। अब ये रॉकेट जो देखा था इसके अंदर कोन भी यूज़ किया गया है, सिलेंडर भी यूज़ किया गया है, कीबोर्ड भी यूज़ किया गया है, यानी कि मल्टीपल चीज़ें आपको यहाँ देखने को मिल रही है, मल्टीपल यहाँ पे आपको शेप्स यूज़ करके एक चीज़ बनाई गई है। तो आप इसका नाम अपने आंसर में लिख सकते हो कि रॉकेट के अंदर आपको अलग-अलग चीज़ें देखने को मिल रही है, ठीक है। इस तरह से कुछ और भी ऑब्जेक्ट हैं जिसके अंदर आपको मैनी शेप देखने को मिल रहा है, यानी कि मोर देन वन शेप देखने को मिल रहा है, वो आप अपने आंसर में लिख सकते हो, ठीक है। तो इस तरह से इस क्वेश्चन का आंसर आप कंप्लीट कर सकते हो। मैंने तो रॉकेट लिखा है, आप भी रॉकेट लिख सकते हो, या कुछ और डायग्राम आप बना सक रहे हो तो आप उसका नाम भी आप लिख सकते हो, ठीक है। अच्छा, फर्स्ट क्वेश्चन कंप्लीट कर लिया, इसके बाद हम लोग नेक्स्ट देख लेते हैं सेकंड क्वेश्चन। सेकंड क्वेश्चन में आपको बोला जा रहा है कि look at the shape and answer the following question. अब देखो यहाँ पे ये जो शेप्स दिखाई दे रहे हैं इन सबको अच्छे से पहले देख लीजिए, और देखने के बाद जैसे इसमें फर्स्ट बोला जा रहा है कि आपको सर्कल करना है क्यूब्स को, जहां भी क्यूब्स आपको दिखाई दे रहे हैं उस पर सर्कल कर दो। देखो मुझे ये क्यूब दिखाई दे रहा है तो अपने आंसर में क्या करूंगा, उसे ड्रॉ करने के बाद सर्कल कर दूंगा। एक क्यूब ये दिखाई दे रहा है, एक और क्यूब मुझे यहाँ पे दिखाई दे रहा है, इसे मैंने सर्कल कर दिया। एक क्यूब मुझे ये भी दिखाई दे रहा है ग्रीन कलर का, इसे भी मैंने सर्कल कर दिया। यानी कि जितने भी क्यूब्स आपको दिखाई दे रहे हैं क्यूब में आपको यहाँ पे सर्कल कर देना है। पहले क्वेश्चन को नोट करोगे, फिर इसे ड्रॉ करोगे और ड्रॉ करने के बाद इस तरह से सर्कल क्रिएट कर दोगे। उसके बाद नेक्स्ट बोला जा रहा है put a tick, right tick against the shapes that are cone. जो भी कोन आपको दिखाई दे रहा है उस पर राइट टिक लगाना है आपको। जैसे ये कोन मुझे दिख रहा है तो मैं यहाँ पे क्या करूंगा, राइट टिक लगा दूंगा। ये मुझे कोन मिल गया, एक और कोन मुझे मिल गया, ठीक है। तो मैंने इसमें क्या किया, टिक लगा दिया। तो इस तरह से आपको इसमें टिक लगा देना है। जैसे मैंने टिक लगाया इस तरह से आप भी टिक लगा सकते हैं। उसके बाद थर्ड में आपको बोला जा रहा है put a cross against the shapes that are cylinder. जहां भी आपको सिलेंडर दिखाई दे रहे हैं ना उस पर आप क्रॉस लगाओगे। जैसे मुझे सिलेंडर दिखाई दे रहा है तो इस पे मैं क्या करूंगा, क्रॉस लगा दूंगा, ठीक है। ये मैंने क्रॉस लगा दिया, ठीक है, तो आप भी क्रॉस लगा दोगे। ये मुझे सिलेंडर दिखाई दे रहे हैं, इसके ऊपर भी मैं क्या करूंगा, क्रॉस का साइन ड्रॉ कर दूंगा। उसके बाद ये एक और सिलेंडर मुझे दिखाई दे रहा है तो इस पर भी मैं क्या करूंगा, क्रॉस साइन इस तरह से क्रिएट कर दूंगा। जहां भी मुझे सिलेंडर दिखाई देंगे मैंने उस पर क्या किया, क्रॉस साइन क्रिएट कर दिया। उसके बाद लास्ट में आपको बोला जा रहा है put a box around the cuboid. जहां भी आपको क्यूबॉइड दिखाई दे रहे हैं वहां आप क्या करोगे, ऐसा बॉक्स बना दोगे। तो चलो अब हम क्यूबॉइड को आइडेंटिफाई करते हैं, क्यूबॉइड का है। जैसे देखो ये रहा क्यूबॉइड, तो मैंने क्या किया, इसमें बॉक्स बना दिया। ये भी मुझे क्यूबॉइड दिखाई दे रहा है तो इस पर भी मैंने क्या किया, बॉक्स बना दिया। और ये भी मुझे क्यूबॉइड दिखाई दे रहा है तो इस पर भी मैं क्या करूंगा, बॉक्स ड्रॉ कर दूंगा। तो इस तरह से क्वेश्चन नंबर सेकंड के अंदर आपको डिफरेंट डिफरेंट शेप्स को आइडेंटिफाई करने के लिए बोला गया। आइडेंटिफाई करने के बाद उसमें कुछ मार्क करने के लिए बोला गया कि जितने भी क्यूब हैं उसमें आपने सर्कल मार्क कर दिया, जितने भी कोन है आपने उस पर टिक लगा दिया, और जितने भी आपके पास सिलेंडर है उस पर आपने क्रॉस साइन मार्क कर दिया, और जितने भी क्यूबॉइड है उस पर आपने क्या किया, बॉक्स मार्क कर दिया आपने। तो इस तरह से आप मार्क करके इस पूरे क्वेश्चन को कंप्लीट कर सकते हो। पहले आप क्वेश्चन नोट करेंगे, ड्रॉ करेंगे और उसके बाद ये एक्टिविटी कंप्लीट कर लेंगे। ठीक है, चलिए एक क्वेश्चन और करते हैं, इसके बाद थर्ड क्वेश्चन। ठीक है, तो थर्ड क्वेश्चन देखिए, यहाँ पे आपको बोला जा रहा है कि नेम द शेप, आपको डिफरेंट डिफरेंट शेप्स के नेम लिखने के लिए बोला जा रहा है। जैसे फर्स्ट में आपको बोला जा रहा है विद नो एजेस, जिसके अंदर कोई एजेस नहीं होता है। जैसे फुटबॉल खेलते हो या क्रिकेट खेलते हो, जिसमें बॉल यूज करते हो ना, इसमें कोई भी एज नहीं होता है। तो आप अपने आंसर में लिख सकते हैं जो स्पेयर है उसके अंदर हमें कोई भी एज देखने को मिलता नहीं है, तो मैं अपने आंसर में स्पेयर लिख सकता हूँ। उसके बाद नेक्स्ट बोला जा रहा है विद ओनली फ्लैट फेसेस, भी ऐसा डायग्राम या ऐसा शेप आपको बताना है जिसके अंदर जो फेस होते हैं वो फ्लैट होता है। जैसे क्यूब की बात करें या क्यूबॉइड की बात करें, क्यूब और क्यूबॉइड जो होते हैं ये ऐसे डायग्राम आपको देखने को मिलेगा जिसमें आपको फ्लैट फेस देखने को मिलता है। तो आप इन दोनों में से किसी को भी अपने आंसर में लिख सकते हो, चाहो तो आप दोनों को भी लिख सकते हो। तो मैं यहाँ पे क्यूब अपने आंसर में लिख रहा हूँ। ठीक है, क्यूबॉइड भी लिखेंगे जो बच्चे, वो भी उनका करेक्ट आंसर हो जाएगा। उसके बाद नेक्स्ट बोला जा रहा है with only curved face. Curved face किसके अंदर होता है, तो जैसे अभी आपने स्पेयर देखा, स्पेयर में क्या होता है, जो उसके फेसेस होते हैं बिल्कुल कर्व्ड होता है, स्ट्रेट तो है ही नहीं, कर्व्ड है। तो आप अपने आंसर में स्पेयर लिख सकते हैं। ठीक है, तो ये आपने आंसर में लिख लिया। उसके बाद नेक्स्ट बोला जा रहा है कि both straight and curved edges, ऐसा डायग्राम या ऐसा शेप आपको बताना है जिसके अंदर आपको स्ट्रेट भी एजेस देखने को मिलते हैं और कर्व्ड एजेस भी देखने को मिलता है, यानी दोनों टाइप का आपको देखने को मिलता है। उसकी बात करिए, जैसे आप सिलेंडर है, सिलेंडर में देखो जैसे आप इसे ड्रॉ करोगे तो इसके टॉप और बॉटम में तो आपको क्या होता है कि यहाँ पे कर्व्ड दिखाई दे रहा है, कर्व्ड एजेस इसके दिखाई दे रहे हैं, और मिडल में, सेंटर में देखो, बीच में देख रहे हो आप तो आपको स्ट्रेट एजेस दिखाई दे रहे हैं। तो हम अपने आंसर में यहाँ पे क्या करेंगे, सिलेंडर अपने आंसर में लिख सकते हैं कि सिलेंडर एक ऐसा शेप है या डायग्राम है जिसमें आपको स्ट्रेट और एज एजेस भी दिखाई दे रहे हैं और कर्व्ड एजेस भी दिखाई दे रहे हैं। ठीक है, तो ये आप अपने आंसर में लिख सकते हैं। इसके बाद नेक्स्ट देखो, लास्ट में पूछा जा रहा है with both flat and curved faces. Flat भी फेसेस आपको दे, देखना है और कर्व्ड भी। देखो नीचे क्या है, इसके सेंटर बनता है सिलेंडर के अंदर, नीचे और ऊपर दोनों में क्या होता है कि भाई ये सर्कल बनता है एक तरह से। ठीक है, तो जो सर्कल है वो कैसा फेस है, वो कर्व्ड फेस है, और बीच में ये क्या है, रेक्टेंगल यूज किया गया है, जैसे पेपर होता है उसी को फोल्ड करके बनाया जाता है इसे। तो एक तरह से कह सकते हो कि ये ये फ्लैट आपके पास फेस है, तो यहाँ पे जो सिलेंडर होता है, सिलेंडर में जो फेसेस होते हैं उसके कर्व्ड भी होते हैं और फ्लैट भी होते हैं, दोनों टाइप के होते हैं इसके अंदर। तो आप अपने आंसर में सिलेंडर लिख सकते हो, ठीक है। तो इस तरह से आप अपना आंसर कंप्लीट कर सकते हो इस पूरे थर्ड क्वेश्चन के अंदर कि वन बाय वन सबके बारे में इसका नाम शेप का लिख सकते हो। चाहो तो ऐसे छोटे छोटे डायग्राम बना के भी आप दिखा सकते हो। तो इस तरीके से आप क्वेश्चन नंबर थर्ड को कंप्लीट कर सकते हो। अच्छा, अभी इस वीडियो में हम लोग ऐसा करते हैं, क्वेश्चन नंबर थ्री तक ही करते हैं, बाकी क्वेश्चन नंबर फोर ऑनवर्ड जो है इसके सेकंड पार्ट में करेंगे, ठीक है। तो जैसे आपका ये क्वेश्चन नंबर थर्ड कंप्लीट हो जाता है तो नेक्स्ट पार्ट यानी कि पार्ट सेकंड चैप्टर सेकंड का जरूर देखना, जिसके अंदर मैंने क्वेश्चन नंबर फोर ऑनवर्ड क्वेश्चंस करवाए हुए हैं। वीडियो कैसी लगी, वीडियो को लाइक कर दीजिए, कमेंट करके जरूर बताइए वीडियो आपको कैसी लगती है, अच्छी लगती है, बुरी लगती है, सबसे अच्छी बात क्या लगी वीडियो में वो भी जरूर मेंशन करना, ठीक है। और channel friends at the rate preparation को सब्सक्राइब करके अपने दोस्तों में भी इस वीडियो को जरूर शेयर करो। और इसके साथ साथ मेरा जो सेकंड चैनल है मेरे नाम से है Mr. Krishna Shah, इस चैनल को भी सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल, बेल आइकन प्रेस करिए ताकि आपको लेटेस्ट वीडियो की नोटिफिकेशन मिल सके। और हाँ, जो मैंने आपको एक्टिविटी बोली है ना करने के लिए, करने के बाद आप वीडियो या फोटो कहाँ शेयर करोगे, मुझे Instagram पे शेयर कर सकते हो। मेरी आईडी है at the rate Mr Krishna Shah, ठीक है, जहाँ आप मैसेज पे अपनी फोटो वीडियो मुझसे शेयर कर सकते हो। और जब शेयर करोगे तो अपना नाम जरूर मेंशन करना। तो thanks for watching, bye bye.